Namaskar doston AKV technical में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो आज का जो वीडियो है दोस्तों वो है toggle स्विच के ऊपर में। तो आज हम बनाने वाले हैं 555 IC से toggle स्विच, यानी कि जो आप घर में यूज करते हैं ऑन ऑफ स्विच, बल्ब या फैन को चलाने के लिए, सेम वही स्विच को हम लोग 555 IC से बनाएंगे इलेक्ट्रॉनिक से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। toggle स्विच बनाने के लिए दोस्तों हमें क्या-क्या इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स की ज़रूरत होगी वो हम लोग आज देख लेते हैं। पहले एक छोटा सा PCB का टुकड़ा लेंगे और toggle स्विच के लिए ये दो पुश बटन लेंगे, एक 555 IC लेंगे, दो Resistance होगा जो होगा हमारा 1 मेगा ओम्स का, ठीक है, और एक Resistance लेंगे टेन के का, एक PF लेंगे टेन एन एफ का, यानी कि 103 का PF लेंगे, और एक ट्रांजिस्टर लेंगे पाँच सौ अड़तालीस, पाँच सौ सैंतालीस, सॉरी, पाँच सौ सैंतालीस का ट्रांजिस्टर एक लेंगे, एक हम लोग डायोड लेंगे 4007, और एक हमारा ये रिले होगा 5 वोल्ट का। तो अब हम लोग PCB में इसे सेट कर लेते हैं। PCB में सेट करने के लिए आप जहां चाहें वहां अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं अपने हिसाब से इसे सेट करता हूं, ठीक है, आप सिर्फ इसको फॉलो कीजिए। और ये सारे पार्ट्स को लेने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस सारे का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इसे खरीद सकते हैं। और अगर इसका सर्किट डायग्राम देखना चाहते हैं तो आप AKV technical dot com पे जाकर इस प्रोजेक्ट का सर्किट डायग्राम देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इस PCB पे हम रिले और IC को प्लेस करेंगे, क्यों है तो यहाँ पे इस तरह से रिले को हम लगाएंगे और IC को हम यहाँ पे लगाएंगे इस तरह से। तो इसे पहले हम लोग कर लेते हैं। दोस्तों ये हमारा 555 IC है और इसका जो 4 और 8 नंबर पिन है दोस्तों उसे हम लोग पहले यहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई से इसे कनेक्ट करेंगे, याना, यानी कि यहाँ पे हमारा पॉजिटिव सप्लाई है, इसे पॉजिटिव सप्लाई के लिए हम एक लाइन बनाएंगे PCB के ऊपर। तो इसे हम लोग पहले कर लेते हैं। तो IC को हमने देखिए यहाँ पे प्लेस किया है दोस्तों। अब इसे हम सोल्डिंग कर देते हैं पहले।
तो IC को हमने यहाँ पे सोल्ड कर दिया है दोस्तों। अब इसी के जस्ट बगल में हम पहले रिले को यहाँ पे प्लेस कर देते हैं, उसके बाद सारी चीज़ों को हम लोग बारी बारी से लगाएंगे। तो इसे भी सोल्ड कर देते हैं। तो ये प्लेस हो गया दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, IC का चार नंबर और आठ नंबर पिन में हम लोग सप्लाई देंगे। तो ये कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने चार और आठ नंबर पिन को आपस में जोड़ दिया है। अब पाँच नंबर पिन से हम लोग टेन एन एफ का एक पी एफ को ग्राउंड करेंगे, ये वाले पी एफ को तो कर लेते हैं। तो दोस्तों पाँच नंबर को हमने कर लिया है ग्राउंड एक पी एफ से, टेन एम टेन एन एफ के पी एफ से। अब एक नंबर को डायरेक्ट ग्राउंड कर देंगे यहाँ से। तो एक नंबर को हमने ग्राउंड कर दिया दोस्तों। अब क्या करेंगे, छः नंबर पिन को, IC का जो छः नंबर पिन है दोस्तों, ये वाली पिन, इस पिन में हम एक Resistance लगाएंगे और इसे ग्राउंड करेंगे। इसका नंबर होगा वन एम, वन मेगा का। तो इसे हम लोग कर लेते हैं। तो छः नंबर पिन में हमने वन मेगा का Resistance लगा दिया है दोस्तों। अब छः नंबर में हमें एक Push Switch लगाना है प्लस से जोड़ते हुए, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारा छः नंबर है, यहाँ पे हमारा एक स्विच होगा इस तरह का, इस तरह का, ठीक है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे स्विच लगा दिया है। अब क्या करेंगे, दो नंबर पिन से दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से निकालेंगे और यहाँ पे हमें वन एम का एक Resistance और जोड़ना है, दो नंबर को सप्लाई देना है वन एम से, ठीक है। और इसी से होता हुआ एक स्विच जो है वो हमारा ग्राउंड हो जाएगा इस तरह से। तो इसका भी कनेक्शन हम लोग कर लेते हैं। चलिए ये भी हो गया दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, तीन नंबर पिन से एक टेन के का Resistance जोड़ेंगे और ये हमारा जाएगा एक ट्रांजिस्टर में जिसका नंबर होगा बी सी पाँच सौ सैंतालीस, ठीक है। इसका इमीटर हमें ग्राउंड कर देना है और कलेक्टर में एक जो रिले हमने लगाया है उससे कनेक्ट कर देना है। और इसी में हमें एक चार हज़ार सात का डायोड भी लगा देना है। तो चलिए लगाते हैं। तो दोस्तों सारा पार्ट्स हमने लगा दिया है इस पर। अब इसमें हमें देना है सप्लाई, यानी कि हम यहाँ पे 12 वोल्ट का सप्लाई, सॉरी दोस्तों 5 वोल्ट का सप्लाई देंगे, क्योंकि 5 वोल्ट का रिले है, 5 वोल्ट से ये भी काम कर रहा है। तो 5 वोल्ट देंगे, 6 वोल्ट भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये काम करेगा, सही से काम करेगा। और यहाँ पे माइनस देंगे और ये दोनों के बीच में हमें एक कैपेसिटर भी लगाना है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से ये यहाँ पे 470 यूएफ 25 वोल्ट का कैपेसिटर लगा देते हैं। तो दोस्तों हमारा ये सर्किट रेडी हो चुका है। अब बारी है चेक करने की, तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए हम यहाँ पे सीरीज बल्ब का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसमें हमने 5 वोल्ट डीसी सप्लाई दिया है। तो अभी हम देखते हैं इसे ऑन करके ये ऑन होता है कि नहीं। ये देखिए ये हमारा स्विच ऑन हो गया और रिले हमारा ऑन हो चुका है। कट से आवाज़ आपको सुनाई देता होगा। ये ऑफ हो गया, ये ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया, ये ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया। ठीक है।